अब हम देखते हैं कि अगर हम वर्गांतर, इसी को हम आगे लेके चलते हैं, अगर हम वर्गांतर के अनुसार इनका वर्गीकरण कर दे, फिर से इनका क्लासिफिकेशन कर दे, फिर से वर्गीकरण कर दे, तो कितने प्रकार की हमको श्रेणियां देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर हम दो प्रकार की श्रेणी देखते हैं, दो प्रकार की रीतियां देखते हैं, अपवर्जी और समावेशी। अपवर्जी मतलब एक्सक्लूसिव मेथड, समावेशी रीति इंक्लूसिव मेथड। अपवर्जी रीति की अगर हम बात करें, साथ में हम यहाँ पर फिर से इस टेबल को देखते हैं। अपवर्जी रीति की जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि पहले वर्ग की जो उच्च सीमा है, यहाँ पर जो सारणी है इसको आप देख रहे हैं, जीरो से दस, दस से पंद्रह और पंद्रह से बीस, ये एक टेबल है यहाँ पर। इसके आधार पर इसको हम उदाहरण मानकर अपवर्जी श्रेणी के बारे में समझेंगे। सबसे पहली जो विशेषता है अपवर्जी श्रेणी की वो है कि पहले वर्ग की जो उच्च सीमा है यानी अपर लिमिट है, वो दूसरे वर्ग की लोअर लिमिट यानी कि निम्न सीमा बनती है। यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं कि पहला जो वर्ग है उसकी लोअर लिमिट जीरो है और अपर लिमिट दस है। दूसरा जो वर्ग है उसकी लोअर लिमिट दस है और अपर लिमिट पंद्रह है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पहले वर्ग की जो अपर लिमिट यानी कि दस थी, वही दूसरे वर्ग की लोअर लिमिट यानी कि दस है। बिल्कुल ऐसे ही अगर हम सेकेंड स्टेप से शुरू करें तो इस सेकेंड स्टेप की जो अपर लिमिट है पंद्रह, वही दूसरे वर्ग की लोअर लिमिट है पंद्रह। तो जब ये अपर लिमिट और लोअर लिमिट हर स्टेप में एक दूसरे से मैच करते जाएं तो हम इसको बोलते हैं कि ये एक्सक्लूसिव मेथड, एक्सक्लूसिव अपवर्ती रीति से ये श्रेणी बनी हुई है। यहाँ पर एक बात और निकल के आती है कि इस वर्ग की जो अपर लिमिट के बराबर मूल्य की इकाई उस वर्ग में शामिल नहीं होती। जैसे यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो ये शून्य से दस का वर्ग है ये एक्चुअली 9.9 तक ही है। इसके आगे की जो लिमिट है वो इसके आने वाली श्रेणी में यानी कि 10 से 20 वाली श्रेणी में वो शामिल है। तो इसकी जो सीरीज़ है वो 9.99 तक है। 10 से 15 जो सीरीज़ है, 10 से 15 जो ग्रुप है उसकी जो लिमिट है वो 14.9 तक है, वो 15 तक नहीं है, क्योंकि उसकी अगली जो लिमिट है वो उसके अगले आने वाले स्टेप में मतलब थर्ड वाला जो ग्रुप मैं बनाई हूँ इसमें शामिल है। तो कहने का मतलब कि फर्स्ट जो ग्रुप है वो 9.9 तक है, सेकेंड जो ग्रुप है वो 14.9 तक है और थर्ड जो ग्रुप है वो एक्चुअली 19.9 में ही सीमित हो जाएगा। इसीलिए ये कहा गया है कि इसमें वर्ग की जो अपर लिमिट के बराबर मूल्य की इकाई उसी वर्ग में शामिल नहीं की जाती है। तो ये हमने देखा अपवर्जी श्रेणी। अब अगर हम समावेशी रीति इंक्लूसिव सीरीज की बात करें तो वो इससे थोड़ी सी अपोजिट हम कह सकते हैं, अलग कह सकते हैं। यहाँ पर जैसे हम उदाहरण देख रहे हैं कि जो हमारा ग्रुप है वो किस तरह से बना है, एक से पाँच, छः से दस, ग्यारह से पंद्रह। यहाँ आप देख रहे हैं कि जो पहला ग्रुप है उसकी जो अपर लिमिट है वो दूसरे ग्रुप की लोअर लिमिट नहीं है। पहले ग्रुप का जो अपर लिमिट है वो पाँच है, दूसरे ग्रुप की जो लोअर लिमिट है वो छः है। दूसरे ग्रुप की जो अपर लिमिट है वो दस है, तीसरे ग्रुप की जो लोअर लिमिट है वो ग्यारह है। तो जैसे हमने अपवर्जी श्रेणी में पढ़ा कि एक वर्ग की जो अपर लिमिट है वो दूसरे की लोअर लिमिट होती है, वैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। सब श्रेणियों में अपर लिमिट और लोअर लिमिट में भिन्नता है। तो अगर इस तरह की श्रेणी हमारे सामने आती है तो हमको समझना है कि वास्तव में ये समावेशी रीति यानी कि इंक्लूसिव सीरीज की ये श्रेणियाँ हैं। क्या होता है, अध्ययन में सुविधा के लिए हम ये जो समावेशी रीति की सीरीज होती हैं इनको हम अपवर्जी में परिवर्तित कर लेते हैं ताकि हमारा जो कैलकुलेशन हो वो बहुत आसान हो जाए। तो कैसे इस समावेशी रीति को हम अपवर्जी में बदल सकते हैं, आइए देखते हैं। यहाँ पर जैसे हम तीन वर्ग यहाँ पे देख रहे हैं, एक से पाँच, छः से दस और ग्यारह से पंद्रह। प्रत्येक वर्ग की जो अपर लिमिट है और उसके आगे के वर्ग की जो लोअर लिमिट है, दोनों का हम डिफरेंस निकालेंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कि पहले वर्ग की जो अपर लिमिट है वो पाँच है, दूसरे वर्ग की जो लोअर लिमिट है वो छः है। दोनों का डिफरेंस अगर हम निकालते हैं तो एक आता है। वैसे ही दूसरे वर्ग की जो अपर लिमिट है वो दस है, तीसरे वर्ग की जो लोअर लिमिट है वो ग्यारह है। डिफरेंस एक आता है। ये जो एक का डिफरेंस है, ये सीरीज जितनी भी लंबी चलेगी, जितना भी लंबा वर्ग बनेगा, इस तरह का डिफरेंस आएगा। तो ये जो डिफरेंस आता है एक, इसको हम दो से डिवाइड करते हैं। जो भी डिफरेंस आता है, एक का, दो का, चार का, आपकी श्रेणी में जो भी डिफरेंस आता है इसको हम दो से डिवाइड कर देते हैं। यानी कि पाँच माइनस छः, इसको हम अगर दो से डिवाइड करते हैं तो हमारा आंसर आता है पॉइंट फाइव।
अब इस पॉइंट फाइव को हम प्रत्येक श्रेणी मतलब प्रत्येक ग्रुप में L1 में हम इसको माइनस करेंगे और L2 में हम इसको प्लस करेंगे। तो आइए देखते हैं। L1 यानी कि एक में जब हम 0.5 माइनस कर देते हैं, वन में जब हम 0.5 माइनस कर देते हैं तो आंसर हमको मिलता है 0.5 और L2 यानी कि 5, 5 में जब हम 0.5 प्लस कर देते हैं तो आंसर मिलता है 5.5। तो ये हमारा जो ग्रुप था ये चेंज हो गया। अब हमारा ग्रुप हो गया 0.5 टू 5.5। वैसा ही दूसरे वर्ग में करेंगे। दूसरे वर्ग की लोअर लिमिट है 6, इसमें हम 0.5 माइनस करेंगे तो हमको मिलेगा 5.5 और इसकी अपर लिमिट है 10, 10 में हम 0.5 प्लस कर देंगे तो हमको मिलेगा 10.5। यानी ये जो ग्रुप था अब वो चेंज हो जा हो जाएगा और ये हो जाएगा 5.5 टू 10.5। तीसरा जो ग्रुप है 11 टू 15, तो 11 में हम 0.5 माइनस करेंगे हमको मिलेगा 10.5 और 15 में हम 0.5 प्लस करेंगे। बार बार हमको क्या करना है, L1 में माइनस करना है और L2 में प्लस करना है, तो यहाँ हमको मिलेगा 15.5। तो ये ग्रुप अब चेंज होके क्या बन गया, 10.5 टू 15.5। तो आप यहाँ देखेंगे कि समावेशी रीति की ये जो सीरीज थी वो परिवर्तित होके अपवर्जी हो गई। कैसे हमको पता चलेगा, क्योंकि अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि प्रत्येक वर्ग में जो L2 है वो अगले वर्ग का L1 है। तो यहाँ पे हम अध्ययन में सुविधा, गणना में सुविधा की दृष्टि से जो समावेशी रीति के जो ग्रुप होते हैं, वर्ग होते हैं, उनको हम अपवर्जी में इस तरह से परिवर्तित कर लेते हैं। अब अगर हम बात करें संचयी आवृत्ति की, तो संचयी आवृत्ति में क्या होता है कि स्पष्ट रूप से आवृत्ति ना देकर संचित रूप में दे दी जाती है और वहाँ पर एग्जैक्ट जो आवृत्ति होनी चाहिए वो हमको खुद से निकालनी होती है। संचयी आवृत्ति को में जो शब्द दिए रहते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, जिससे हमको समझना होता है कि एक्चुअली संचयी आवृत्ति की कैलकुलेशन कैसे करनी है। दो शब्द होते हैं, से कम यानी लेस देन और से अधिक यानी मोर देन, जिनको हम नॉर्मल बोलचाल की भाषा में जब हम सांख्यिकी के प्रश्न करते हैं तो बोलते हैं लेस देन टाइप क्वेश्चन और मोर देन टाइप क्वेश्चन। तो अगर हम से कम वाली बात करें तो कुछ इस तरह के प्रश्न हमारे सामने आते हैं, जैसे यहाँ पर प्राप्तांक दिए हुए हैं और छात्रों की संख्या दी हुई है।
तो प्राप्तांक में यहाँ पर ग्रुप नहीं बनाया गया है, यहाँ पर लिख दिया गया है 40 से कम, 60 से कम, 80 से कम। छात्रों की संख्या जो दी हुई है 10, 23 और 30। एक्चुअली हम इसको नॉर्मल फ्रीक्वेंसी नहीं मान सकते क्योंकि ये जो ग्रुप है अभी भी अननोन है, कहाँ से कहाँ तक की संख्याएँ इसमें शामिल है ये हम नहीं जानते। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम इसको व्यवस्थित तरीके से लिखेंगे। लेस देन टाइप क्वेश्चन जो होते हैं, यहाँ पर प्रश्न में दिया रहेगा कि से कम संचय आवृत्ति दी गई है, तो क्योंकि से कम इस बात को हम ध्यान में रखते हुए श्रेणी बनाएंगे, ग्रुप बनाएंगे। 40 से कम, तो 40 से कम हम उसको लेस देन कहाँ तक ले जा सकते हैं, जीरो तक। तो अब देखते हैं कि इसके आधार पर हमारी जो नई सारणी बनती है उसका स्वरूप कैसे होता है। 40 से कम, तो इसको हम बनाएंगे शून्य से 40। 60 से कम, तो क्योंकि 40 तक तो ऑलरेडी बन चुका है, अब हम 40 के आगे बढ़ेंगे तो अगली जो, अगला जो वर्ग बनेगा वो बनेगा 40 से 60। उसके बाद तीसरा पॉइंट इसमें लिखा है 80 से कम, तो 60 तक तो हम पहुंच चुके हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं सेकेंड स्टेप में, तो अब हम 60 के आगे बढ़ेंगे तो 80 से कम ये बन जाएगा आपका ग्रुप 60 से 80। तो हम इस तरह से इन आंकड़ों को व्यवस्थित कर लेंगे। अब बात आती है कि ये जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, संचयी आवृत्ति है, इसको नॉर्मल आवृत्तियों में हम कैसे चेंज करें। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर लेस देन टाइप क्वेश्चन है, से कम वाला अगर क्वेश्चन है, तो हम आवृत्तियों को किस प्रकार लिखते हैं। छात्रों की संख्या पहले दी हुई है 10, फिर 23, फिर 30। से कम अगर दिया हुआ है, यानी कि पहले वाले में हमने 0 से 40 लिया था, तो ये जो 10 जो आवृत्ति है वो 0 से 40 के बीच की ही है, उसमें किसी अन्य की आवृत्ति को शामिल नहीं किया गया है, तो वो 10 का 10 ही रहेगा। मतलब पहली आवृत्ति हमारी जो हम नया ये टेबल बना रहे हैं यहाँ पे 10 ही रहेगी, चेंज नहीं होगी। लेकिन दूसरी जो आवृत्ति है यहाँ पर दी हुई है प्रश्न में हम देखते हैं तो 23, ये जो 23 है इसमें ये 60 से कम वाली आवृत्ति है 23, इसमें उसके पहले की 0 से 40 की आवृत्ति भी शामिल है। तो यहाँ पर हम इसकी कैलकुलेशन में लिखेंगे 23 माइनस दस। क्यों हम 10 माइनस किए? क्योंकि वो ऑलरेडी 0 से 40 वाले में लिखा चुकी है, शामिल हो चुकी है। तो यहाँ पर हम 23 में से 10 माइनस कर देंगे तो ये इसकी आवृत्ति हो जाएगी 13।
थर्ड स्टेप में क्योंकि वो 80 से कम वाला है तो ऑलरेडी 60 तक की आवृत्ति तो उसमें जुड़ चुकी है, दोबारा हम नहीं जोड़ेंगे, उसको हटा देंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसकी जो आवृत्ति 30 है उसमें से हम 60 तक की आवृत्ति को अलग कर देंगे। तो यहाँ पर हम 30 माइनस तेईस कर देंगे, यानी कि हमारा आवृत्ति जो है यहाँ पर आ जाएगी हमारी सात। स्टेप बाय स्टेप हम पहली आवृत्ति को छोड़कर बाकी सभी आवृत्ति को ऊपर से नीचे की ओर माइनस करते जाएँगे, तो ये हमारी एग्जैक्ट जो आवृत्ति है, फ्रीक्वेंसी है, वो आ जाएगी। हमने इन फ्रीक्वेंसी की कैलकुलेशन सही की है या नहीं, इसको चेक करने के लिए हम ये जो आंसर हमारा आंसर वाला जो टेबल है, इसमें आप देखेंगे छात्रों की जो संख्या है, फ्रीक्वेंसी जो है, आवृत्ति जो है, उसको हम टोटल करके देखते हैं तो ये जो टोटल है वो 30 आ रहा है और जो हमारी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है, प्रश्न के अकॉर्डिंग जो हमारी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है वो 30 है। तो ऐसा ही आना चाहिए, यानी कि नॉर्मल फ्रीक्वेंसी को जब हम कैलकुलेट किए तो क्वेश्चन की जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी थी उसके इक्वल अगर वो आती है तो आपने जो आवृत्ति की जो गणना की है वो सही है। तो ये बात थी से कम अगर क्वेश्चन में दिया है तो। दूसरा इसका एक भाग होता है से अधिक, यानी कि मोर देन, जिसको हम सामान्य बोलचाल की भाषा में मोर देन टाइप क्वेश्चन कहते हैं। तो उनके प्रश्न कुछ इस प्रकार से होते हैं। शून्य से अधिक, कितना अधिक ये हम अगले स्टेप में देखेंगे। 40 से अधिक, 60 से अधिक। फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति की अगर बात करें तो 30, 20 और 7 कुछ इस तरह से है। अब क्योंकि शून्य से अधिक तो हम इसको मैक्सिमम अधिक कहाँ तक ले जा सकते हैं, जहाँ से अगली श्रेणी शुरू होगी, जहाँ से अगला वर्ग शुरू होगा। तो अगला वर्ग कहाँ से शुरू होता है, 40 से, यानी कि इस शून्य को हम 40 तक ले जा सकते हैं। तो हमारे आंसर का जो टेबल है वो कैसे बनेगा ये देखते हैं। शून्य से 40, क्योंकि जीरो से अधिक बोल रहा है तो हम आगे बढ़ेंगे। पिछले क्वेश्चन में से कम था तो हम पीछे गए थे, अभी यहाँ पर हम से अधिक में है, मोर देन में है, तो हम आगे बढ़ेंगे। शून्य से अधिक, शून्य से 40, 40 से अधिक, लेकिन उसके अगले 60 दिया हुआ है तो ध्यान रखना कि 60 के अंदर खत्म करना है। तो 40 से 60, 60 से अधिक, तो कितना अधिक ले जाएं कैसे पता चलेगा? डिफरेंस कितने के हैं यहाँ पे, 40 और 60 के बीच में 20 के, तो 60 से अधिक मतलब हम उसको ले जाएंगे 80 तक, 80 तक ले जाएंगे हम उसको। तो नया जो हमारा वर्ग बनता है वो बनता है शून्य से 40, 40 से 60 और 60 से 80।
अब इसकी फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति को कैसे मैनेज किया जाए? से कम वाले क्वेश्चन में हमने कुछ अलग प्रकार से मैनेज किया था, से अधिक वाले में हम इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, आइए देखते हैं। यहाँ पर जो पहली फ्रीक्वेंसी है 30, वो क्योंकि से अधिक में चल रहे हैं, हम शून्य से 40 तक जा रहे हैं और ऑलरेडी उसके आगे की जो फ्रीक्वेंसी है उसमें भी 40 है, यानी इस 30 में आगे की एक फ्रीक्वेंसी भी शामिल है, तो यहाँ पर ही हम उसको हटा देंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस आवृत्ति में हम 30 माइनस बीस यानी कि उसके नीचे की जो आवृत्ति है उसको हम माइनस करते जाएँगे, तो 30 माइनस बीस यानी कि 10 आ जाएगी आवृत्ति। अगले वर्ग की जो आवृत्ति है 20, इसमें हम उसके अगले वर्ग की यानी कि थर्ड वर्ग की जो आवृत्ति है सात, उसको माइनस कर देंगे तो वो आ जाएगा 13। और सबसे नीचे की जो आवृत्ति है यानी कि 60 से 80 की, वो वैसी की वैसी ही रहेगी क्योंकि उसमें किसी प्रकार की कोई नई आवृत्ति शामिल, पुरानी आवृत्ति शामिल नहीं है। ये जो वर्ग है 60 से 80 का, ये हमने नया बनाया है। तो मोर देन टाइप वाले क्वेश्चन में हम कुछ इस तरह से आवृत्ति का निर्माण करेंगे। अनुसंधान की इस पूरी प्रक्रिया में जब बात आंकड़ों के व्यवस्थापन या सारणीयन की आती है तो हमने देखा कि इनको हमें उनकी सजातीयता के आधार पर कई वर्गों में विभाजित करने की ज़रूरत पड़ती है। सांख्यिकी आंकड़ों के लिए किन सूत्रों का प्रयोग किया जाए, किन श्रेणियों में उनको बांटा जाए, इन सब का अध्ययन हम इस अध्याय में कर रहे हैं। जब वर्ग की बात आती है, वर्ग समूह बनाने की बात आती है, तो यहाँ बहुत सारी समस्याएं भी आती हैं। आइए देखते हैं वो कौन-कौन सी समस्याएं हैं। अगर हम बात वर्गानुसार वर्गीकरण की करते हैं तो सबसे पहली जो समस्या आती है वो है वर्गांतरों की समस्या, यानी कि जो हमारे पास आंकड़े हैं उनको कितने वर्गों में विभाजित किया जाए। अब अगर आंकड़े बहुत छोटे, बहुत कम है, थोड़े से हैं, तो छोटे-छोटे वर्ग बनते हैं। कई बार जब इन वर्गों की संख्या बहुत कम होती है तो उनका विश्लेषण कर पाना या अध्ययन कर पाना मुश्किल होता है, या हम कहें तो अपूर्ण सा लगता है। तो वहाँ पर जो जानकारी मिलती है वो अनुसंधान को पूरा कर सकने में कहीं ना कहीं अपूर्ण होती है। दूसरी बात अगर हम बड़े आंकड़ों की करें तो अगर बहुत सारे आंकड़े हैं तो वहाँ पर वर्ग हमारे बहुत सारे बनते हैं। तो निश्चित रूप से अगर ज़्यादा वर्ग बने हैं तो उनसे हमें जानकारी तो बहुत अच्छी मिलती है, लेकिन जहाँ बड़े वर्ग समूह है वहाँ पर हमें समय, श्रम, इन सब चीज़ों की और धन की बहुत ज़्यादा हमको यहाँ पे धन व्यय करना पड़ता है। तो छोटे वर्ग लें तो भी बहुत सारी समस्या, बड़े वर्ग बनाए तो भी बहुत सारी समस्या, तो ये ये एक वर्गांतरण के निर्माण की जो समस्या है वो आती है। दूसरी समस्या की अगर हम बात करें तो वर्ग विस्तार की। अब वर्ग विस्तार जो है वो कहता है कि वर्गों का जो अंतर है वो समान होना चाहिए।
जैसे कि हमने इसके पहले पढ़ा था, वर्गों का अंतर अगर समान नहीं होता है तो वहाँ पर हम जिन सूत्रों का प्रयोग करते हैं वो लागू नहीं हो पाते और जो हमारा निर्णय, जो हमारा आंसर जो निकल कर आता है वो कहीं ना कहीं गलत हो जाता है। यहाँ पर क्या होता है कि सब वर्ग विस्तार ज्ञात करने के लिए हमको सबसे अधिक मूल्य में से सबसे कम मूल्य को घटाना होता है और जो आंसर आता है उसको हमको वर्गों की संख्या से भाग देना होता है। तो इस कंडीशन में जब वर्ग विस्तार बराबर नहीं है तो वहाँ पर इस सूत्र का प्रयोग कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ये एक समस्या आती है। अगली समस्या की अगर हम बात करें तो वर्गांतरों को जब हम नियमित करते हैं, हमने इसके पहले के अध्याय में देखा कि दो तरह की श्रेणियाँ होती हैं, अपवर्जी श्रेणी और समावेशी श्रेणी। अपवर्जी श्रेणी में क्या होता है कि एक उदाहरण से हम इसको देख रहे हैं कि जो पहले वर्ग की जो उच्च सीमा है वो दूसरे वर्ग की निम्न सीमा, ऐसा ही कंटिन्यू होता रहता है। तो यहाँ पर ये कैलकुलेशन तो आसान हो जाती है, लेकिन अगर समावेशी श्रेणी आती है, समावेशी श्रेणी में क्या होता है कि पहले वर्ग की जो उच्च सीमा है वो दूसरे वर्ग की निम्न सीमा नहीं होती है, तो कैलकुलेशन करने के लिए हमको समावेशी श्रेणी को वापस अपवर्जी श्रेणी में बदलना पड़ता है। कैसे बदलते हैं, क्या इसकी प्रक्रिया है, ये हमने पूर्व में पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर ये एक सबसे बड़ी समस्या आती है वर्गांतरों को नियमित करने की, यानी थोड़ा सा हमारा जो प्रोसेस है वो बढ़ जाता है। अगली समस्या जो आती है वो आवृत्ति की आती है। आवृत्तियों का निश्चित होना यहाँ बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है कि संचयी आवृत्ति अगर दी हुई है तो किस प्रकार हम उन प्रश्नों में उन संचयी आवृत्ति को हम सुधार करके आवृत्तियों की जो श्रेणी होती है उनको हम सही कर पाते हैं। तो आवृत्तियों को ठीक करना और उसके अकॉर्डिंग फिर कैलकुलेशन करना, ये भी एक बड़ी प्रक्रिया हो जाती है। साथ ही इसकी एक और समस्या है कि सीमाएं निश्चित करना। सीमाओं के अंतर्गत हम देखते हैं कि प्रत्येक वर्ग में जो L2 जिनको हम बोलते हैं उच्च सीमा और L1 जिनको हम बोलते हैं निम्न सीमा, वो निश्चित होनी चाहिए। कई बार क्या होता है, इन सीमाओं में प्रत्येक वर्ग में अंतर अलग-अलग आता है। जैसे हमने इसके पहले के उदाहरणों में देखा था, 5 से 10 या 10 से 15 या 15 से 20, यानी कि 5-5 का अंतर आता है। लेकिन हम ये भी देख चुके हैं कि कई बार ऐसा होता है कि ये जो अंतर है ये ज़रूरी नहीं कि सब में 5-5 का अंतर है। कई बार ऐसा होता है कि ये अंतर किसी में 5 के, किसी में 2 के, किसी में 1 के, तो यहाँ पर इस कंडीशन में कैलकुलेशन थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। साथ ही वर्गांतर की सीमाएं निश्चित करना, जैसे मैंने अभी बताया कि अपवर्जी और समावेशी दोनों श्रेणी है, हम दोनों श्रेणियों में कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो अपवर्जी श्रेणी की जो प्रश्न होते हैं वो तो बहुत आसानी से हम कर सकते हैं। समावेशी को अपवर्जी में बदला जाए या उसी तरह उसकी कैलकुलेशन की जाए, ये निर्णय लेना भी एक मुश्किल काम है।
वर्गांतर की अगर हम बात करें तो वर्गांतर यानी कि क्लास इंटरवल के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कितने का क्लास इंटरवल लिया जाए, कितने का डिफरेंस लिया जाए, कि, किस गैप के अनुसार ग्रुप बनाया जाए, ये एक समस्या आती है। तो ऐसे बहुत सी समस्याएँ हैं जो वर्गानुसार वर्गीकरण जो कि एक प्रक्रिया को आसान बनाने का हम प्रयास करते हैं, लेकिन इसके अंतर्गत भी बहुत सारी समस्याएँ आ जाती हैं। अब अगर हम बात करें चर की, चर क्योंकि पूरी अनुसंधान प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण बिंदु है। चर के बारे में अगर हम जानें तो चर जो है वो किसी मात्रा या गुण का एक परिवर्तनशील मूल्य होता है, जैसे नाम से स्पष्ट वेरिएबल परिवर्तनशील है, जिसको हम एक अनुमानता लेकर चलते हैं और बाद में पूरी गणना के बाद उसका एक वास्तविक मूल्य निकलकर सामने आता है। सीधे सीधे तौर पर हम देखें तो पहले हम जब नाइन टेंथ लेवल में जब मैथ सॉल्व करते थे तो हम देखते थे कि हम किसी की वैल्यू को एक्स या वाई मान लेते थे और पूरी कैलकुलेशन के बाद हमको उस एक्स की कोई वैल्यू निकल के आती थी और वाई की जो भी हम वेरिएबल लिए रहते थे उसकी कोई ना कोई वैल्यू निकल कर आती है। तो ये सारे वैल्यू, सारे मूल्य जो परिवर्तित होते रहते हैं, वास्तव में वही चर है, वही वेरिएबल है। अब हम इनके प्रकारों की बात करें तो ये दो भागों में बटे हुए हैं, सतत चर यानी कि कंटिन्यूअस सीरीज और दूसरा खंडित चर यानी कि डिस्क्रीट सीरीज। सतत चर की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि वे चर जो कि सभी संभावित मूल्यों यानी पूर्णांक या भिन्नात्मकता को एक दी गई संख्याओं के अंतर्गत ले सकते हैं, वे सतत चर कहलाते हैं। यानी कि सतत चर जो होते हैं वो पूर्णांक भी हो सकते हैं और भिन्नों में भी हो सकते हैं, दशमलव में भी हो सकते हैं, आधे अधूरे भी हो सकते हैं, पूर्णांक भी हो सकते हैं। वो है कंटिन्यूअस सीरीज यानी कि सतत चर। सतत चर के बारे में हम अगर कुछ और बात करें तो हम कह सकते हैं कि ये सतत चर जो होते हैं, सतत चर द्वारा प्रत्येक संभावित दशमलव मूल्य को व्यक्त किया जा सकता है, जैसे कि मैंने अभी बताया, और साथ में ये एक विशिष्ट विस्तार के अंतर्गत किसी भी संख्यात्मक रूप में हो सकते हैं, यानी दशमलव में भी हो सकते हैं, भिन्न में भी हो सकते हैं और पूर्णांक के रूप में भी हो सकते हैं सतत चर। अब अगर हम बात खंडित चर यानी कि डिस्क्रीट सीरीज की करें तो क्या कह सकते हैं हम इनके बारे में कि खंडित चर वे चर होते हैं जिनके मूल्य निश्चित होते हैं और ये पूर्णांक में होते हैं। ये चर भिन्न में नहीं दर्शाए जा सकते। जैसे कि मैंने बताया कि इसके पहले जो हमने सतत चर देखा वहाँ पर हमने देखा कि वो पूर्णांक में भी हो सकते हैं, दशमलव में हो सकते हैं या वो भिन्न के रूप में लिखे जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जो खंडित चर हैं, डिस्क्रीट सीरीज जो है, ये सिर्फ और सिर्फ पूर्णांक में ही होते हैं, पूर्ण संख्याओं में ही होते हैं। इनको हम दशमलव या भिन्न के रूप में नहीं लिख सकते। एक इसका एग्जाम्पल अगर हम देखें तो हम देखते हैं कि जो विद्यार्थियों की संख्या है या श्रमिकों की संख्या है, इस तरह से हम कोई अनुसंधान करते हैं। तो जो श्रमिकों की संख्या है या विद्यार्थियों की संख्या है, उसको हम दशमलव में कैसे लिखेंगे? किसी कक्षा के विद्यार्थियों की अगर हम बात करते हैं तो 10 विद्यार्थी, 11 विद्यार्थी ऐसे बोल सकते हैं। हम ये नहीं बोल सकते साढ़े दस विद्यार्थी हैं, साढ़े बारह विद्यार्थी हैं, ग्यारह दशमलव छः विद्यार्थी हैं, इस तरह से बोला नहीं जा सकता। तो ये कभी भी दशमलव में या भिन्नात्मक में नहीं होते। ये जो खंडित चर होते हैं ये सदैव पूर्णांक में ही होते हैं। तो अगर हम इन खंडित चरों के बाद इनके का सीधा उदाहरण उस तौर पे देखें जब हम इनके प्रश्न बनाएंगे तो किस तरह के प्रश्न हमारे सामने आएंगे, इसका एक उदाहरण हम देखते हैं जब हम व्यवहारिक रूप से इनके प्रश्नों को हल करेंगे। तो अगर हम अखंडित चरों की बात करें, कंटिन्यूअस सीरीज के प्रश्नों की बात करें, यहाँ पर आपको ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि जब आप आगे के अध्यायों में इन प्रश्नों को हल करेंगे तो सबसे पहले आपके लिए सबसे पहली प्रक्रिया है जो वो ये होती है कि सबसे पहला प्रश्न को पहचान ले कि किस टाइप के वे प्रश्न हैं, खंडित श्रेणी के प्रश्न हैं, अखंडित श्रेणी के प्रश्न हैं या सामान्य प्रश्न हैं। तो उस चीज़ों को जानने के लिए उसके बाद ही हम प्रश्नों को हल करना शुरू करते हैं। तो इसको जानने के लिए हमको प्रारूप देखना होगा कि किस तरह के प्रश्न होते हैं। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर अखंडित चर की, अखंडित चर की अगर हम बात करते हैं, कंटिन्यूअस सीरीज की हम बात करते हैं, तो वो कुछ इस तरह से आपको प्रश्न में दिखाई देगा, जिसमें हम देख रहे हैं कि सबसे पहले ग्रुप में यानी 40 से 45 किलोग्राम वजन के 18 विद्यार्थी हैं। अगर हम 45 से 50 किलोग्राम की बात करें तो इस वजन के बीच में 10 विद्यार्थी हैं। वैसे ही आप यहाँ पे देख रहे हैं कि 50 से 55 में 7 विद्यार्थी हैं, 55 से 60 में 10 विद्यार्थी हैं और 60 से 65 में विद्यार्थियों की संख्या 5 है। अब ये जो डिफरेंस है 40 से 45, 45 से 50, ये कुछ भी हो सकता है। किसी विद्यार्थी का वजन 45.5 हो सकता है, किसी का वजन अगर हम पहले ग्रुप दूसरे ग्रुप की बात करें तो क्योंकि 45 से 50 है तो किसी विद्यार्थी का वजन 48.5 हो सकता है। तो ये दशमलव में क्योंकि व्यक्त किए जा सकते हैं, इसलिए इस तरह के जो क्वेश्चन होंगे वो कंटिन्यूअस सीरीज यानी कि अखंडित चर वाले प्रश्न कहलाएंगे, क्योंकि जितनी भी सीरीज हैं उन सब को हल करने के जो फॉर्मूले हैं, हल करने की जो प्रक्रिया है वो भिन्न भिन्न होती है, अलग-अलग होती है। तो सबसे पहले हमको सीरीज़ को किस श्रेणी के वो प्रश्न हैं उनको पहचान लेना बहुत ज़रूरी है।
इसी प्रकार अगर हम खंडित चर का एक उदाहरण देखें तो हम देखते हैं कि खंडित चर के प्रश्न कुछ इस प्रकार होते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि कुछ छात्रों के प्राप्तांक और छात्रों की संख्या दी गई है। इस तालिका के अनुसार छात्रों के प्राप्तांक 10, 12, 8, 11 और 9 है। छात्रों की संख्या 5, 7, 9, 12 और 6 है। इसे हम इस प्रकार कह सकते हैं कि पाँच छात्रों को 10 10 अंक, सात छात्रों को 12 12 अंक, नौ छात्रों को 8, 12 छात्रों को 11 11 अंक और छह छात्रों को 9 9 अंक मिले हैं। इस प्रकार छात्रों की संख्या आवृत्ति को प्रदर्शित करती है।